हेलो एवरीवन, मैं हूं ऋषभ और न्यूलेक business ideas में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको t-shirt making business के बारे में बताऊंगा और ये वीडियो एक डिटेल्ड वीडियो है। मैंने इस वीडियो में सारे टॉपिक्स कवर किए हैं, जैसे कि machines, area requirements, raw materials, marketing and sales और Investment. तो अगर आप एक successful t-shirt making business start करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है और आपको ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखना चाहिए। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दे और भी नए नए business ideas के लिए, और इस वीडियो को भी Like जरूर कीजिएगा। तो एक t-shirt making business start करने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है मशीन्स। तो मशीन्स में आपको सबसे पहले चाहिए होगा फैब्रिक कटिंग मशीन, जो कि आपकी फैब्रिक को कट करेगा। उसके बाद आपको चाहिए होगा स्विंग मशीन्स। तो स्विंग मशीन्स में आपको अलग-अलग स्विंग मशीन चाहिए होंगे अलग-अलग काम करने के लिए, जैसे कि lock stitch machine, overlock sewing machine, fat lock sewing machine, ये सब कुछ स्विंग मशीन्स आती है। तो आप जैसे भी टी शर्ट्स बना रहे हो, round neck T shirt, collar T shirt, उसके लिए आपको अलग-अलग स्विंग मशीन्स लेनी पड़ेगी। उसके बाद जो नेक्स्ट मशीन है वो है कमर्शियल आयरनिंग मशीन, जो कि स्टीम आयरनिंग मशीन होती है, ये आपको लेनी पड़ेगी। प्लस आपको प्रिंटिंग मशीन भी लेनी पड़ेगी अगर आप टी शर्ट्स प्रिंट भी करना चाह रहे हो तो। और प्रिंटिंग मशीन में दो तरह की प्रिंटिंग मशीन आती है, पहला होता है स्क्रीन प्रिंटिंग मशीन और दूसरा होता है हीट प्रेस मशीन। तो ये दोनों प्रिंटिंग मशीन से आप कोई भी एक प्रिंटिंग मशीन ले सकते हो। तो अब नेक्स्ट बात करते हैं Raw materials की। तो टी शर्ट्स बनाने के लिए आपको जो जो Raw materials चाहिए वो है फैब्रिक। तो फैब्रिक में आप कोई भी फैब्रिक ले सकते हो अपने टी शर्ट्स बनाने के लिए, जैसे कि कॉटन हो गया, पॉलिस्टर हो गया, और भी अलग-अलग फैब्रिक आते हैं। तो आपको जैसी टी शर्ट्स बनानी है उसके हिसाब से आप फैब्रिक ले सकते हो। और उसके बाद है थ्रेड्स। तो आपको धागा लेना होगा टी शर्ट्स को स्टिच करने के लिए, जैसे जिस कलर की आप टी शर्ट्स बना रहे हो उस कलर की आपको थ्रेड्स चाहिए होगी। उसके बाद है लेबल्स। तो लेबल आपको अपने जो टी शर्ट्स में आप लेबल लगाओगे तो वो लेबल्स भी आपको चाहिए होगा, या तो आप लेबल्स प्रिंट भी कर सकते हो क्योंकि आप टी शर्ट्स में लेबल प्रिंटेड भी आती हैं पीछे में। उसके बाद आपको चाहिए होगा टैक्स। तो आपको अपने ब्रांड के नाम से टैक्स भी चाहिए होगा टी शर्ट्स में लगाने के लिए। और लास्ट में आपको Raw materials में प्लास्टिक्स बैग चाहिए होगा पैकेजिंग करने के लिए टी शर्ट्स को। अब नेक्स्ट बात करते हैं एरिया requirement की। तो आपको t-shirt making business के लिए मिनिमम 1000 स्क्वायर फीट एरिया चाहिए होगा, जहां पर आप अपना स्विंग मशीन्स रखेंगे, कटिंग टेबल रखेंगे जिस पर आपका फैब्रिक कट होगा। और उसके बाद आप वहाँ पे आयरनिंग मशीन रखेंगे, प्रिंटिंग मशीन रखेंगे, प्लस वहाँ पे स्टोरेज रहेगा जहाँ पर आपका Raw material जो भी आपका फैब्रिक है वहाँ पे स्टोर होगा। प्लस जो आपके टी शर्ट्स बन जाएंगे उसको भी स्टोर करने के लिए कुछ स्पेस आपको चाहिए होगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं मैन पावर की। तो मैन पावर में टोटल आपको 8 से 10 लोग चाहिए होंगे जो आपके फैब्रिक को कट करेंगे, स्टिच करेंगे, आयरन करेंगे, प्रिंट करेंगे, पैक करेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं इलेक्ट्रिसिटी की। तो आपको टोटल 10 किलोवाट इलेक्ट्रिसिटी लोड चाहिए होगी अगर आप सब कुछ काम एक साथ करना चाहते हो, जैसे कि आप कटिंग भी कर रहे हो फैब्रिक की, आयरनिंग भी कर रहे हो, ठीक है, स्विंग मशीन सब कुछ चल रहा है, तो आपको 10 किलोवाट पावर लोड चाहिए होगा। नहीं तो आप 5 किलोवाट लोड में भी चला सकते हो, लेकिन आप उसमें कटिंग, आयरनिंग सब कुछ आप एक साथ नहीं कर पाओगे, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं लाइसेंस की। तो लाइसेंस में आपको जीएसटी, ट्रेड लाइसेंस और ट्रेडमार्क चाहिए होगा। ट्रेडमार्क अगर आप अपना खुद का एक ब्रांड बनाना चाहते हो तो उसके लिए आपको ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन जरूरी होगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं सेल्स की। तो आप कहाँ कहाँ पर सेल कर पाओगे अपना टी शर्ट्स। तो आप अपना टी शर्ट खुद के ब्रांड से भी ऑनलाइन सेल कर सकते हो, फ्लिपकार्ट पे, अमेजोन पे, मीशो पे, यहाँ पर आप ऑनलाइन सेल कर पाओगे। उसके बाद आपके जितने भी रिटेल स्टोर्स हैं, clothing स्टोर्स हैं, आपके लोकल, आपके शहर में होंगे, आपके स्टेट में होंगे, वहाँ पर भी आप उन्हें सप्लाई कर सकते हो अपना टी शर्ट्स। उन्हें आप बल्क में प्रोवाइड कर सकते हो, होलसेल में प्रोवाइड कर सकते हो, तो वहाँ से भी आपका टी शर्ट सेल होगा। और प्लस आप दूसरे बिजनेसेस को, दूसरे ब्रांड्स को भी टी शर्ट्स बल्क में बनाकर सेल कर सकते हो उनके ब्रांड से। अगर मान लो कि अगर आपके पास कोई बिजनेस आता है, वो बोलता है कि मुझे अपने ब्रांड से चाहिए, मुझे खुद का ब्रांड रखना है, आप मेरे लिए टी शर्ट्स बना दो, ठीक है, तो आप बल्क में एक हज़ार, दो हज़ार टी शर्ट्स बनाओगे उनके लिए और उनका ब्रांड रहेगा। इस तरीके से भी आप अपना t-shirt making business चला सकते हो। और अब बात करते हैं कि आप अपना बिजनेस का Marketing कैसे करोगे। तो Marketing करने के लिए सबसे जो अच्छा तरीका अभी है वो है यूट्यूब पे आप खुद का चैनल बनाओ, वहाँ पे आप अपना डेली टी शर्ट्स दिखाओ, आपके जितने भी टी शर्ट्स हैं, जितने भी वैरायटीज़ के टी शर्ट्स हैं, ऐसे बहुत सारे चैनल्स हैं, ठीक है। आप खुद का भी एक चैनल बनाओ, वहाँ पे डेली अपना टी शर्ट का वीडियो बनाओ अच्छा अच्छा। उसके बाद आप फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी खुद का पेज बना सकते हो और प्लस आप एड्स भी चला सकते हैं यूट्यूब पर, गूगल पर आप एड्स भी चला सकते हो। तो अब नेक्स्ट बात करते हैं Investment का। तो टोटल आपको कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा t shirt making business start करने के लिए। तो Investment में सबसे पहले हम फिक्स्ड कॉस्ट की बात करेंगे। तो फिक्स्ड कॉस्ट में सबसे पहले हम मशीन्स की बात करेंगे। तो मशीन्स में टोटल आपको तीन से चार लाख रुपए इन्वेस्ट करने पड़ेंगे, जिसमें आपका कटिंग मशीन रहेगा, स्विंग मशीन्स रहेगा, आयरनिंग मशीन रहेगा और एक प्रिंटिंग मशीन रहेगा, ठीक है। तो मिनिमम आपको तीन से चार लाख रुपए लगेंगे। और उसके बाद है सिक्योरिटी डिपॉजिट। अगर आप एक स्पेस रेंट कर रहे हो, अगर आपका खुद का स्पेस नहीं है जहां पर आप अपना फैक्ट्री लगाओगे टी शर्ट मेकिंग का, तो आपको एक स्पेस रेंट करना पड़ेगा। तो आपका शुरू में वहाँ पर सिक्योरिटी डिपॉजिट भी देना पड़ेगा। तो सिक्योरिटी डिपॉजिट आपका कहीं भी पचास हज़ार से लेकर एक दो लाख का भी हो सकता है, जहाँ पर आप हो, जिस शहर में हो उस पर डिपेंड करता है आप कितने स्पेस ले रहे हो, इस पर भी वो डिपेंड करता है, ठीक है। और उसके बाद है इलेक्ट्रिक कनेक्शन और वायरिंग। आप जो भी स्पेस ले रहे हो आपको वहाँ पे एक इलेक्ट्रिक कनेक्शन लेना पड़ेगा अपने नाम से, ठीक है, अपने बिजनेस के नाम से, प्लस वहाँ पे वायरिंग भी करवानी पड़ेगी, तो इसका भी आपको forty thousand to fifty thousand लग जाएगा। और इसके बाद है लाइसेंस एंड रजिस्ट्रेशन। तो लाइसेंस एंड रजिस्ट्रेशन में आपको अगर आप ट्रेडमार्क भी लेते हो तो आपको दस से बारह हज़ार रुपये लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन के लग जाएंगे। और उसके बाद आपको कुछ टेबल्स बनवाने पड़ेंगे, आपको एक बड़ा सा टेबल बनवाना पड़ेगा जहाँ पर आपका फैब्रिक कट होगा। और उसके बाद आपको कुछ रैक्स लेने होंगे फैब्रिक रखने के लिए, टी शर्ट जो बन जाएंगे उसको रखने के लिए, तो इसका भी आपको खर्च पंद्रह से बीस हज़ार रुपये आ जाएगा एक्स्ट्रा में। अब नेक्स्ट बात करते हैं ऑपरेशनल कॉस्ट का। तो आपका ऑपरेशनल कॉस्ट क्या रहेगा, आपका जो मंथली कॉस्ट है वो क्या रहेगा। तो मंथली में आपको रेंट देना पड़ेगा, जो आपने स्पेस रेंट किया है, ठीक है, उसका रेंट दोगे आप।
उसके बाद जितने भी आपने स्टाफ हायर किया है सबका आपको सैलरी देना पड़ेगा। प्लस आप जो Raw material ले रहे हो, फैब्रिक आप ले रहे हो, थ्रेड्स ले रहे हो, ठीक है, उसका भी आपको पे करना होगा। प्लस आपको मंथली इलेक्ट्रिसिटी बिल भी पे करना होगा। तो अब नेक्स्ट बात करते हैं प्रॉफिट का। तो T shirt making business पे आपका प्रॉफिट क्या रहेगा? तो अगर आप डायरेक्ट सेल करते हो, अगर आप डायरेक्ट ऑनलाइन सेल कर रहे हो, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मीशो पे अगर आप ऑनलाइन सेल करते हो तो आपका जो प्रॉफिट है वो कहीं भी आपका twenty two thirty percent, thirty five percent रह सकता है। और अगर आप होलसेल में सप्लाई करते हो, तो अगर आप अपने शहर में, अपने स्टेट में, ठीक है, दुकानों में सप्लाई करते हो, अगर आप बल्क ऑर्डर्स लेते हो t-shirt manufacturing का, तो यहाँ पर आपको जो प्रॉफिट है वो टेन परसेंट से लेके ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव परसेंट तक रहता है। तो अब लास्ट में बात करते हैं टी शर्ट बनाने का प्रोसेस के बारे में। तो प्रोसेस में आपको सबसे पहले जो फैब्रिक होती है वो फैब्रिक को आपको कट करना होता है। आप टेबल पे पूरा फैब्रिक बिछाते हो, ठीक है, उसको आप कट करते हो। आप जैसी भी टी शर्ट बना रहे हो, जिस साइज की, आप small, medium, large, extra large, जिस साइज की टी शर्ट बना रहे हो उसके हिसाब से आपको फैब्रिक कट करना होता है। उसके बाद आपकी जो फैब्रिक कट हो जाती है उसकी हमें स्टिचिंग करनी होती है, ठीक है। आपका नेक हो गया, शोल्डर हो गया, हेम हो गया, स्लीव हो गया, इसकी स्टिचिंग होती है। आपके जो यहाँ पे ढेर सारे मशीन्स होते हैं, अलग-अलग मशीन्स की अलग-अलग काम होती है। कोई मशीन आपका सिर्फ नेक स्टिच करेगा, कोई सिर्फ आपका हेम स्टिच करेगा, कोई सिर्फ शोल्डर स्टिच करेगा। आपकी टी शर्ट स्टिच होती है। उसके बाद इसमें आपका लेबल प्रिंट होती है। लेबल या तो आप स्टिच करोगे या तो प्रिंट करोगे। उसके बाद आपकी टी शर्ट की आयरन होगी, ठीक है। और अगर आप टी शर्ट प्रिंट करना चाह रहे हो, ये ऑप्शनल है, अगर आप टी शर्ट प्रिंट करना चाह रहे हो तो उसमें प्रिंट भी होगी। और उसके बाद हम टी शर्ट की पैकिंग कर देंगे, ठीक है। तो ये था टी शर्ट बनाने का प्रोसेस। तो t-shirt making business एक बहुत ही अच्छा बिजनेस, ये बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। आप खुद से भी अपना एक ब्रांड बनाकर t-shirt making business start कर सकते हो, खुद के ब्रांड से ऑनलाइन सेल कर सकते हो। प्लस आप बड़े-बड़े बिजनेसेस को बल्क में भी सेल कर सकते हो, दूसरे बिजनेसेस के ब्रांड की भी आप टी शर्ट बना सकते हो। उनके लिए आपको बड़े-बड़े बिजनेसेस से बड़ी-बड़ी ऑर्डर्स लेनी पड़ेगी, आप उनके लिए भी टी शर्ट्स बना सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और भी नए-नए business ideas के लिए, और इस वीडियो को भी लाइक जरूर कीजिएगा।